हेलो बच्चों, आपके अपने चैनल एजुकेशनल स्काई स्कूल में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बच्चों, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले तुरंत मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं आज हम आज हम लोग क्या पढ़ेंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे from an elegy written in a country churchyard, जिसको लिखा है Thomas Gray ने। ये मतलब कि यहाँ पे एक पोयम है जिसको कंट्री CHURCHYARD यानी कि एक CHURCHYARD में, मतलब एक चर्च, CHURCHYARD मतलब गिरजाघर जो होता है, जो, जिसको चर्च बोलते हैं, तो गिरजाघर में ये कविता लिखी गई है। तो अब देखिए इसमें क्या लिखा गया है, इसमें Thomas Gray क्या लिखते हैं, चलिए देखते हैं हम लोग। <clears throat> देखिए कहा जा रहा है, the curfew tolls the knell of parting day, the lowing herd with slowly over the lea, the ploughman homeward plods his weary way, and leaves the world to darkness and to me. चलिए पहले दो लाइन का देखते हैं। The curfew tolls, the curfew tolls the knell of parting day, कह रहा है कि जब गिरजाघर की घंटी बजती है, जब गिरजाघर की घंटी बजती है तो ये पता चलता है the parting day कि अब दिन समाप्त हो रहा है। जब गिरजाघर की घंटी बजती है तो उसकी घंटी की आवाज़ से ही ऐसा प्रतीत होता है या हो जाता है कि दिन समाप्त हो रहा है। The lowing herd wind slowly over the lea, और पशुएँ, जो पशुओं का झुंड है, हर्ड मीन्स झुंड, जो पशुओं का झुंड है वो एक साथ रंभाते हुए या बोलते हुए धीरे धीरे अब चरागाह से अपने घर की तरफ जा रही हैं। मतलब दिन समाप्त हो रहा है तो पशु भी अपने घर की तरफ जा रहे हैं। आगे देखते हैं, the ploughman homeward plods his weary way. देखिए उसी गिरजाघर की घंटी की आवाज़ को सुन करके प्लाउमैन किसान जो सुबह से खेत, जो सुबह से अपने खेत में काम कर रहा है वो भी पूरी तरह से थक गया है। अब वो भी प्लॉट्स his weary वे, अब वो भी थक कर धीरे धीरे होमवार्ड मतलब घर की तरफ जा रहा है। And leave the world to darkness and to me. अब यहाँ पे कवि कह रहा है कि सभी लोग चले गए हैं, एंड लीव the world, सभी लोग इस संसार को छोड़ करके चले गए हैं, to the darkness and to me, और इस, और यहाँ पर, और यहाँ पर केवल मैं और अंधकार ही बचे हुए हैं, बाकी सभी लोग चले गए हैं। आगे देखते हैं, beneath those rugged elms that yew tree shade, where heaps the turf in many a mouldering heap, each in his narrow cell forever laid, the rude forefathers of the hamlet sleep. इस पैराग्राफ को ध्यान से देखेंगे। Beneath those rugged elms, elms means होता है देवदार का पेड़ जो बहुत बड़ा होता है, हमारे यहाँ नहीं पाया जाता है, ये दूसरे कंट्री में पाया जाता है, लेकिन ये लिप्टस के पेड़ की तरह ही होता है, लेकिन ये चारों तरफ से इसमें जो है कि चारों तरफ से बहुत सारे शाखाएं निकली होती हैं, पत्तियां होती हैं बहुत सारे। तो एल एल मीन्स होता है देवदार का पेड़। तो कह रहा है beneath those rugged elms, rugged means होता है खुरदुरा, तो दोज मतलब कि उन सभी, उन सभी देव खुरदुरे देवदार देवदार पेड़ के बीनीथ मीन्स होता है नीचे, उन सभी खुरदुरे देवदार पेड़ के नीचे मतलब नीचे दैट ये that yew tree shade, yew tree मतलब होता है एक प्रकार का हरा भरा पेड़, मतलब कि उन सभी खुरदुरे देवदार पेड़ के नीचे और मतलब कि हरे भरे पेड़ के छाए में। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, पहले देवदार का पेड़ है, फिर देवदार के पेड़ के नीचे यू ट्री मतलब यू ट्री है, मतलब कि जो हरा भरा पेड़ है वो है, मतलब हरे भरे पेड़ के छाए मतलब पेड़ के नीचे। Where heaps the turf in many a mouldering heap, वहाँ पे बहुत सारे कब्र हैं। पहले देवदार का पेड़ है, फिर देवदार के पेड़ के नीचे बहुत सारे हरे भरे पेड़ हैं, फिर उन्हीं छाँव के नीचे जो है where heaps the turf in many a mouldering heap, बहुत सारे कब्र हैं और उसी कब्र पर मिट्टी, देखिए मोल्डरिंग में होता है मिट्टी, मिट्टी का भुरभुरा, मिट्टी का भुरभुरा डाल करके उसको थोड़ा सा ऊंचा कर दिया गया है। एक कब्र जैसे होता है थोड़ा सा ऊंचा हो जाता कर देते हैं मिट्टी डाल करके, तो वहाँ पे उसी वेयर मतलब जहाँ पर उसी के नीचे बहुत सारे कब्र हैं, कब्र के ऊपर मिट्टी के ढेर हैं। और द टर्फ, टर्फ में होता है घास, मतलब घास का पेड़ जो कि सूखा हुआ, मतलब और उसी आ, उसी मतलब कि कब्र पर बहुत सारे सूखे हुए घास भी हैं। Each in his narrow cell forever laid, और उसी कब्र में, नैरो सेल मतलब छोटा कब्र, उसी छोटे कब्र में फॉर एवर लैड हमेशा हमेशा के लिए, हमेशा हमेशा के लिए लेटे हुए हैं। कौन लेटा हुआ है? The rude forefathers of the hamlet sleep. Rude मतलब सीधे साधे और फॉर फादर्स मतलब पूर्वज, हेमलेट मतलब होता है छोटा गांव, स्लीप माने सोना, मतलब कि उसी छोटे, उसी छोटे से कब्र में हम कब्र में हमेशा हमेशा के लिए, हेमलेट में होता है छोटा गांव, छोटे गांव के पूर्वज, छोटे गांव के वे सभी पूर्वज जो बहुत सीधे साधे हैं, हमेशा हमेशा के लिए उसी, हमेशा हमेशा के लिए उसी कब्र में सोए हुए हैं या सो गए हैं। फिर आगे देखिए, the breezy call of essence breathing morn, the swallow twittering from the straw built shed, the the cock shrill clarion और the echoing horn, no no more shall rouse them from their lovely bed. इसको भी ध्यान से देखेंगे। The breezy call of essence breathing morn, करा कि सुबह सुबह, ब्रिज माने वही, ब्रिजी मतलब सुबह का ठंडा हवा, ठंडी हवा, सुबह सुबह जब ठंडी हवा चलती है, जब सुबह सुबह ठंडी हवा चलती है तो इसेंस, इसेंस ब्रीथिंग मतलब इसेंस ब्रीथिंग मतलब फूलों की सुगंध से भरा हुआ, मतलब कि सुबह सुबह में फूलों की सुगंध से भरी हुई हवा जब चलती है, जब हवा चलती है तो कॉल मतलब पुकारती है। किसको पुकारती है? वही जो कब्र में लेटे हुए हैं उन्हीं लोगों को ये पुकारती है। मतलब कि सुबह सुबह वो ठंडी हवा फूलों से, फूलों की सुगंध से भरी हुई ठंडी हवा जब सुबह सुबह चलती है तो कब्र में लेटे हुए उनके पूर्वजों को काल मतलब बुलाती है। The swallow twittering from the straw built lid, swallow means अबाबिल, वो जो अबाबिल पक्षी है जो स्ट्रा बिल्ट शेड, जो तिनके से मतलब छोटे छोटे लकड़ियों से अपना घोंसला बनाकर अपने घोंसले में बैठी हुई है, वो भी चचहा करके, वो भी चींची करके अपना गीत गा करके उन्हीं वहीं मतलब कब्र में लेटे हुए पूर्वजों को जगाती है। मतलब उधर हवा भी जगा रही है, यहाँ पर पक्ष, अबाबिल पक्षी भी जगा रही है। The Kock shrill clarion, और जो मुर्गा है, जो मुर्गा है सुबह में कुकड़ू करके बोलता है, तो मुर्गा भी जो है सुबह सुबह अपना, अपनी बाग दे करके अपने तीखी आवाज़ से मुर्गा भी उन लोगों को जगाने का प्रयास कर रहा है। और the echoing horn, और जो शिकारी लोग जो अपना बिगुल बजाते हैं, जंगल में शिकारी लोग अपना बिगुल बिगुल बजाते हैं, तो शिकारी भी बिगुल बजा करके उन पूर्वजों को जगा रहे हैं। No more shall rouse them from their lovely lovely bed, लेकिन कोई भी, कोई भी या किसी का भी आवाज़ उनके पूर्वजों को उनके बिस्तर से, लवली मतलब कि बहुत अच्छा जो उनका बिस्तर है, उनके बिस्तर से कोई भी जगा नहीं पाएगा। आगे देखते हैं, let not ambition, let not ambition mock their useful toil, their homely joys and destiny obscure, nor grandeur hear with a disdainful smile the short and simple annals of the poor. Let not ambition, ambition मतलब होता है महत्वाकांक्षी लोग, their useful toil, useful toil मतलब यहाँ पर ना वही जो गरीब लोग हैं, जो छोटे लोग हैं, टॉयल मीन्स कठिन परिश्रम। तो कह रहा है यहाँ पे कि लेट not ambition मोक मतलब होता है मजाक उड़ाना या हंसना। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो महत्वाकांक्षी लोग हैं उन्हें, जो छोटे लोग होते हैं जो वो कठिन परिश्रम करते, करते हैं, उनके कठिन परिश्रम पर, मतलब छोटे लोगों के कठिन परिश्रम पर महत्वाकांक्षी लोगों को मजाक नहीं, महत्वाकांक्षी लोगों को नहीं हंसना चाहिए, उनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। Their homely J, their homely joys, और जो छोटे लोग होते हैं उनका जो आनंद होता है बहुत साधारण होता है, तो उनका जो आनंद होता है बहुत साधारण होता है, तो वो बहुत ही छोटे में खुश रहते हैं, तो उनकी खुशी का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। जो महत्वाकांक्षी लोग हैं उनकी खुशियों को भी, खुशियों का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। और एंड डेस्टिनी ऑब्सक्योर, और उनका जो भाग्य होता है, जो छोटे लोग होता है उनका भाग्य बहुत बेकार होता है या बहुत ही कह सकते हैं कि अस्पष्ट होता है। तो जो महत्वाकांक्षी लोग हैं छोटे लोगों के भाग्य पर भी हंसना नहीं चाहिए, उनके भाग्य का मजाक नहीं बनाना चाहिए। Nor grandeur hear with a disdainful smile the short and simple annals of the poor. देखिए ग्रैंडर में हो गया बड़े आदमी, ग्रैंडर मीन्स होता है बड़े आदमी, और डिस्टेंटफुल, डिस्टेंटफुल मतलब कि तुच्छ भावना से, घृणा पूर्व, घृणा के भावना से। द शॉर्ट से शॉर्ट एंड सिंपल मतलब साधारण हो गया। एनल्स मीन्स होता है वर्णन या इतिहास, वर्णन और इतिहास मतलब कि बीती हुई बातें। तो यहाँ पे कह रहा है ना कि grand nor grandeur here with a disdainful smile the short and simple simple annals of the poor, कि जो बड़े आदमी होते हैं, जो बड़े आदमी होते हैं उन बड़े आदमी आदमियों को the short and simple annals मतलब गरीबों के बहुत ही साधारण इतिहास के ऊपर, गरीबों के बहुत ही साधारण इतिहास के ऊपर या उनके जीवन के ऊपर डिस्टेंटफुल स्माइल, स्माइल मतलब तुच्छ पूर्वक या घृणापूर्वक नहीं मुस्कुराना चाहिए या उनके इतिहास का मजाक नहीं बनाना चाहिए। अगला है the boast of heraldry, the pomp of power and all that beauty, all that wealth ever gave awaits alike the inevitable hour, the paths of glory lead but to the grave. करा the boast of heraldry, the boast of heraldry मतलब कि बड़े बड़े लोग जो ऊंचे जाति में पैदा होते हैं। तो the boast of heraldry वे व्यक्ति जो ऊंचे जाति में पैदा होते हैं या जन्म लेते हैं, द पंप ऑफ पावर वे व्यक्ति जो बहुत शक्तिशाली होते हैं, एंड ऑल that beauty और वे सभी लोग जो बहुत सुंदर होते हैं, जो बहुत स्मार्ट होते हैं, जो बहुत अत्यंत सुंदर होते हैं, all that wealth ever gave और वे सभी लोग जिनके पास बहुत धन होता है, वे सभी लोग जिनके पास बहुत सारा धन होता है, awaits alike the inevitable hour, मृत्यु सबका एक समान रूप से प्रतीक्षा करती है। Awaits alike the inevitable hour, मृत्यु जो है सबका एक समान रूप से प्रतीक्षा करती है, और जिसको इनवाइटेबल, जिसको टाला नहीं जा सकता, जिसको टाला नहीं जा सकता। कहने का मतलब है चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे शक्तिशाली हो, चाहे कमज़ोर हो, चाहे सुंदर हो, चाहे बहुत अमीर हो, सबको मृत्यु आनी है, उस मृत्यु को टाला नहीं जा सकता। फिर आगे कह रहा है कि the paths of glory lead but to the grave. फिर आगे कह रहा है कि वह व्यक्ति जो बहुत सम्मानित होता है, जो बहुत प्रसिद्ध होता है, ग्लोरी जो हमेशा अपना दान पुण्य करता है, जो हमेशा लोगों की मदद करता है, बट टू द ग्रेव, वो भी मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। ऐसे लोग भी मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं तो दूसरे लोगों की तो कोई बात ही नहीं है। कहने का मतलब है कि सबको मृत्यु आनी है, इसलिए हमें किसी का मजाक नहीं बनाना चाहिए, हमें किसी का उपहास नहीं करना चाहिए। चलिए हम लोग सेंट्रल आइडिया भी देख लेते हैं। इसका सेंट्रल आइडिया हम लोग देखते हैं। In this poem the poet Thomas Gray pays his tributes to the simple, ignorant and unknown people who are laying buried in their graves. मतलब इस कविता में Thomas Gray जो है, जो अनपढ़ हैं, साधारण हैं और जो अज्ञात व्यक्तियों व्यक्तियों को श्रद्धांजलि देता है जो अपनी कब्रों में दफना दिए गए हैं, जो कब्र में लेटे हुए हैं।
He advise the people not to be proud of their noble with noble birth wealth power and beauty. फिर यहाँ पे बताता है कि हम लोगों को अपने महान वंश में या तो अपने धन पर, शक्ति पर, सुंदरता पर अभिमान नहीं करना चाहिए। They all die one day, ये सभी एक दिन खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। The end of our life journey is death which is certain to all. और कह रहा है कि हमारे जीवन यात्रा का जो अंत है वो मृत्यु ही होता है, जो कि ये अवश्य आएगा, जिसे कोई टाल नहीं सकता। तो चलिए इस तरह से आपका यहाँ पे सेंट्रल आइडिया भी ख़त्म हो गया। आप लोगों को कविता अच्छा लगा हो, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। शेयर तो अधिक से अधिक करिए ताकि अधिक से अधिक लोग इस, इस मतलब जानकारी को पढ़ सके, इस पोएम को पढ़ सके। Thank you.